Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender math classes. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है। देखिए क्या कहता है, a vessel is in the form of an inverted cone. एक बर्तन है भाई और वो किस फॉर्म में है, इन्वर्टेड कोन की फॉर्म में है। ठीक है, देखो इन्वर्टेड मतलब उल्टा कोण है भाई। ये कोण बना लेता हूं मैं, ये कोण है इन्वर्टेड कोण। ठीक है, अगर टेढ़ा बन रहा है थोड़ा बहुत तो आप इसको ठीक कर लेंगे। आगे बोला है इट्स हाइट इज 8 सेंटीमीटर, इसकी हाइट कितनी है भाई, 8 सेंटीमीटर है। ये कितनी दी हुई है, 8 सेंटीमीटर। और आगे कहता है and the radius of its top which is open. देखो इसका जो रेडियस है टॉप का वो कितना है, 5 सेंटीमीटर, इज 5 सेंटीमीटर, ये 5 सेंटीमीटर है। और ये जो अपर फेस है ना, ये सारा ये क्या है, इसका ओपन है भाई। अब बोलता है it is filled with water, इसको किससे भरा गया है, पानी से भरा गया है, up to the brim. Brim का मतलब टोटल पूरा भरा हुआ है भाई यहाँ किनारी तक। ठीक है, ये किससे भरा हुआ है, पानी से भरा हुआ है। ये आप, ये पूरा पानी से भरा हुआ है। आगे बोलता है when lead shots each of which is a sphere of radius 0.5 centimetre are dropped into the vessel. अब बर्तन में क्या किया गया भाई, कांच की गोलियां डाली गई हैं। देखो when lead shots, कांच की गोली, और वो किस शेप में है, स्फेरिकल शेप में है। किस शेप में है ये, स्फेरिकल शेप में है। मान लेते हैं ये स्फेरिकल शेप में है तो ये इसका सेंटर हो गया और ये, ये एक स्फेरिकल शेप में इसको दे देता हूं, ये देखो। ठीक है, ये स्फेरिकल शेप में ये कांच की गोलियां इसमें क्या की गई हैं, डाली गई हैं, और उस स्फेयर का रेडियस कितना है, 0.5, यानी कि ये जो है ये कितना है अपना 0.5 सेंटीमीटर। ठीक है भाई, are dropped into the vessel. फिर क्या होता है, 1/4 of the water flows out. ये कांच की गोलियां डालने से क्या हो जाता है, जितना इसमें पानी था उसका 1/4 क्या आ जाता है, बाहर आ जाता है भाई। ठीक है, तो इसने क्या पूछा है अपने से, find the number of lead shots dropped in the vessel, कि उस इस बर्तन में कितनी नंबर ऑफ, कितनी, अ, जो कांच की गोलियां हैं वो डाली गई भाई, ये अपने को बताना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जितना ये जो ये अपना कोण दिख रहा है इसका वॉल्यूम फाइंड आउट करेंगे। ये जो कोण दिख रहा है इसका टोटल वॉल्यूम भाई कितना पानी है इसमें वो फाइंड आउट करेंगे हम। ठीक है, तो यहां बात करते हैं हम सॉल्यूशन देखें तो वॉल्यूम ऑफ कोण, वॉल्यूम ऑफ कोण, ठीक है भाई, या ब्रैकेट में लिख दें वाटर, is equal to, ठीक है, तो क्या होता है one by three pi R square H, यही होता है ना। तो यहाँ पे वैल्यूज रख दें भाई, इसमें वन बाई थ्री पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, twenty two by seven, R की बात करें तो फाइव है इसकी, इसकी और हाइट एट है भाई, ठीक है। अब यहाँ पे इसको जो है यहीं रख लें, ठीक है, फिलहाल। अब आगे कहता है ये जो अगर यूनिट दें इसकी तो सेंटीमीटर क्यूब हो गया। अब आगे इसने बोला है कि इसमें कांच की गोलियां डाली गई हैं और उससे क्या आ रहा है, पानी बाहर आ रहा है। अब जो कांच की गोलियां डाली हैं उससे कितना पानी बाहर आया है भाई, देखो इसने बोला है जब इसने कांच की गोलियां डाली हैं तो वन फोर्थ पानी जो है वो बाहर आ जाता है। यहां देखें इसने बोला है one fourth of the water flows out, तो वन फोर्थ जो है वो पानी क्या आ जाता है, बाहर आ जाता है, है ना। कब, जब ये कांच की गोलियां इसमें डाल देते हैं। इसके अंदर अब हमने क्या कर दिया भाई, कांच की गोलियां डाल दी ऐसे, तो वन फोर्थ पानी क्या आ गया, बाहर आ गया। अब जो बाहर आ गया पानी, आप ये लगा ले, जो बाहर पानी आ गया, ये पानी मान लो बाहर आ गया, ठीक है भाई। तो इसके अंदर हमने ये टोटल वॉल्यूम था, इसमें ये बाहर आ गया वन फोर्थ। तो अब बाहर आए हुए पानी की अगर बात करें तो volume of, volume of, volume of water, water flows out, flows out when lead shots, lead shots are dropped, ठीक है भाई। जब लीड शॉट्स डाल दी हैं, कांच की गोलियां डाल दी हैं, तो volume of water flows out कितना हुआ, यहां बात करें तो इस, ये जो वॉल्यूम था इसका वन फोर्थ पानी क्या आ गया, बाहर आ गया। तो वन फोर्थ ऑफ क्या, किसका, इसका, तो ये क्या है one by three into twenty two by seven into five five into eight. यहां तक क्लियर है। हमने ये निकाल लिया कि भाई इतना पानी इसका बाहर आ गया। अच्छा, ये पानी जो आया है वो किसकी वजह से बाहर आया है, इन कांच की गोलियों की वजह से। तो जितना स्थान इन, इन अब समझने की बात यह है, जितना स्थान टोटल इन कांच की गोलियों ने लिया है, जो जितना इन सभी गोलियों का वॉल्यूम है, वो वॉल्यूम ये जो पानी बाहर आया है उसके इक्वल है कि नहीं है, है ना। तो यहां पे अगर बात करें तो देखो भाई, सबसे पहले हम क्या करते हैं, अभी क्या कर लेते हैं, हम एक कांच की गोली का वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो volume of one, volume of one lead shot, की बात करें तो इज इक्वल टू, अब ये स्फेरिकल, अ, स्फेयर में है तो स्फेयर में है तो वॉल्यूम क्या होता है भाई, four by three pi R cube. तो फोर बाई, यहाँ से फोर बाई थ्री पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर कितना है zero point three, zero point five का क्यूब है तो zero point five into zero point five. Clear है। इसके जो, अ, डेसिमल हैं इनको हटाने के लिए हम टेन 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 लगा लें, ठीक है भाई। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो पाँच से ये दो पे गया, ये भी पाँच से दो पे गया और ये भी पाँच से दो पे कट गया, ठीक है। अब यहाँ से देखें तो दो दूनी चार, चार फोर से फोर कट गया भाई, और टू से ये कितने, ये कट जाएगा इलेवन पे। क्लियर है। यहाँ कितना आ गया अपना इलेवन बाई सेवेंटी, यहाँ से आया इलेवन बाई ट्वेंटी वन, ठीक है ना, seven into three twenty one centimetre cube, ठीक है। ये आया अपना एक कांच की गोली का वॉल्यूम, ठीक है। अब हमने तो बताना है कि कितनी गोलियां डाली गई हैं इसमें, तो हमें क्या पता है भाई, ये जो पानी बाहर आ गया, ये जो पानी बाहर आया है, है ना, इतने इसको भी लिख लें आप सेंटीमीटर क्यूब, इसकी यूनिट दे दें। तो ये जो पानी बाहर आया है वो जितनी गोली डली है उनकी वजह से ही बाहर आया है। अब हमने तो नंबर ऑफ लेड शॉट्स निकालना है, तो देखें अगर हम बात करें, मैं अगर बात करूं तो देखो अगर इजी वे में बात करें हम तो यहाँ पे eleven by twenty one centimetre cube जब पानी, अ, ये जो है eleven by twenty one centimetre cube है वॉल्यूम, तो कितनी गोली डली भाई, एक, एक लीड शॉट डली ना, कांच की गोली एक डली, और जब एक सेंटीमीटर क्यूब है वॉल्यूम तो वन बाई ये इलेवन नीचे आ जाएगा, ट्वेंटी वन ऊपर आ जाएगा, ठीक है, पलट जाएगा ना, यहाँ पे वन के इंटू में आएगा तो ये पलट के लिख देंगे ट्वेंटी वन बाई इलेवन। और अब हमने करना क्या है, कितना पानी बाहर है, जितना पानी बाहर है, है वो किसकी वजह से है, टोटल जितनी गोलियां डली थी उसकी वजह से ही है ना, तो कितना पानी बाहर है भाई अपना ये, तो इसकी वजह से तो one by four into one by three into twenty two by seven into five into five into eight का कितनी कांच की गोलियां डलेंगी, तो इसको ट्वेंटी वन बाई इलेवन को हम क्या कर देंगे वही इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो अब हम बता पाएंगे कि कितनी कांच की गोलियां उसमें डाली गई, ठीक है भाई। और वही हम करने वाले हैं, तो हम क्या करेंगे, यहां पे लिखेंगे number of, therefore number of lead shot, lead shots dropped dropped in the vessel, in the vessel is equal to क्या करेंगे भाई हम, ये जो वॉल्यूम जो अपना है, है ना, ये वाला वॉल्यूम, यही तो हो रहा है भाई, ये वाले वॉल्यूम को हम क्या कर देंगे, एक कांच की जो अपनी गोली है उससे क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो कितनी गोलियाँ उसमें डली ये पता चल जाएगा। ये जो बाहर पानी आ गया था ना, उसको एक कांच की गोली के वॉल्यूम से क्या कर देना हमने, डिवाइड। यही तो कर रहे हैं हम यहाँ भी। अगर देखिए तो देखो इतने सेंटीमीटर क्यूब था तो एक कांच की गोली डली, एक है तो ये क्या हो जाएगा, ट्वेंटी वन बाई इलेवन पलट के आ जाएगा, एक के लिए तो कम होगा, कम के लिए डिवाइड होता है ट्वेंटी वन बाई इलेवन, आपने छोटी क्लास में सीखा है। और इतने सेंटीमीटर क्यूब है तो ये क्या आएगा, इसके इनटू में आ जाएगा भाई, इसके इनटू में आ जाएगा ये जितना भी पोर्शन है, यानी कि मैं बोल सकता हूं कि ये जो पोर्शन है उसको हम क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं किससे, इलेवन बाई ट्वेंटी वन से, इलेवन बाई ट्वेंटी वन से डिवाइड कर रहे हैं। यही तो बात लिखी है मैंने यहाँ। जब आप इलेवन बाई ट्वेंटी वन से डिवाइड करोगे तो मल्टीप्लाई में जब ये आएगा तभी तो ये ट्वेंटी वन बाई इलेवन आता है, ठीक है, आप समझ गए होंगे। तो यही बात हम यहाँ पे करेंगे, number of lead source dropped in the vessel is equal to क्या करेंगे, टोटल ये जो वॉल्यूम है ये वाला जो बाहर आ गया था वो वाला भाई, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे वन, यहाँ किससे मतलब है अपने को, इससे, ना कि इससे। One by four into one by three into twenty two by seven into five into five into eight के अपोन में क्या आ जाएगा, यहाँ पे हम किससे डिवाइड दे देंगे, इलेवन बाई ट्वेंटी वन से, इलेवन बाई ट्वेंटी वन से। देखिए अगर आपको ये मेथड सही लग रहा है तो आप ये अपना लेंगे जो मैंने इधर किया है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और ये करें number of lead shots dropped in the vessel is equal to, तो इस कर वही बात रहे हैं हम, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें हम, तो हम अब यहाँ पे आप नोट कर लेंगे वीडियो को रोक के। यहाँ अगर बात करें तो इसको अब सोल्व करेंगे is equal to one by four into one by three into twenty two by seven five into five into eight into, ये डिवाइड में है तो इंटू में आएगा तो ट्वेंटी वन बाई इलेवन हो जाएगा भाई, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कर दें तो सिंप्लीफाई करेंगे तो देखो भाई चार से ये कितना हो गया, चार दूनी आठ, दो पे कट गया, क्लियर। और सात से सात ये इक्कीस, ट्वेंटी वन कट गया भाई, और इलेवन से ये टू पे कट गया ट्वेंटी टू, तो अब कितना आ गया, पांच पांच पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास दूनी सौ, तो हंड्रेड लीड शॉट्स कितनी आ गई भाई, सौ कांच की गोलियां डाली गई इसके अंदर, तब ये पानी बाहर आया। कौन सा पानी बाहर आया भाई, ये वाला। ओके स्टूडेंट्स, ये है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव।